Hello everyone, welcome to our YouTube channel. Friends, आज अपन एक बहुत ही प्यारी सी पोएट्री पढ़ने वाले हैं जिसका टाइटल है felling of the banyan tree और जो कि Dilip Chitre ने लिखी थी। तो फ्रेंड्स, ये जो Dilip Chitre हैं, अपन थोड़ा सा उनके बारे में जान लेते हैं। तो जो Dilip Chitre हैं उनका जो जन्म है वो 1938 में हुआ था और इनकी जो डेथ है वो 2009 में हुई थी। फ्रेंड्स, जो Dilip Chitre हैं उनका जो जन्म है वो बड़ौदा में हुआ था और वो जो पोएट्री लिखते थे वो मराठी और इंग्लिश दोनों में लिखते थे। और चित्रे ने क्या करा था, बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज़ और क्रिटिकल ऐसे भी लिखे थे। और ये क्या थे, नेचर से बहुत ज़्यादा लव करते थे, नेचर को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे। इनका जो Tree से लगाव था वो बहुत ही ज़्यादा था। तो अब थोड़ा सा अपन पोएम के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो पोएम है इसमें पोइट के जो ट्रीज़ और नेचर की जो लव है इसको डिस्क्राइब किया गया है। और इस पोएम में उनके फादर जो है वो बहुत ही पुराने Banyan tree को क्या कर रहे हैं, कटवा रहे हैं। और वो बहुत जो इस इस बात से क्या कर रहे हैं, जो पोइट है वो बहुत ज़्यादा सैड होते हैं इसके काटने से। तो वो इस पोएम में जो Tree है उनको ह्यूमन बीइंग के मर्डर से कंपेयर करते हैं। मीन्स वो कहते हैं कि जैसे किसी इंसान का मर्डर किया जा रहा हो, उन्हें पेड़ों के काटने से ऐसा ही फील होता है। तो वो बिल्कुल भी क्या थे, अगेंस्ट थे Tree को काटने के लिए। तो अब चलते अपनी पोएट्री की तरफ। ये जो पोएट्री है ये ट्वेंटी फाइव फाइव लाइंस की है फ्रेंड्स और थ्री स्टेंजा में ये डिवाइड की गई है। देखते हैं first line, my father told the tenants to leave. तो फ्रेंड्स, जो टीनेंट है इसका मीन्स होता है रेंटर्स, मीन्स जो किराए पर रहने वाले लोग होते हैं, जो किराएदार होते हैं, उनको टीनेंट्स कहते हैं। तो पोइट कहते हैं कि मेरे जो फादर है उन्होंने क्या करा था, किराएदारों को घर छोड़ने के लिए क्या करा था, बोल दिया था। मतलब उनके जो पिताजी थे, जो पोइट थे, उनके जो फादर थे, उन्होंने टीनेंट्स को, किराएदारों को घर खाली करने के लिए कह दिया था। Who lived on the houses surrounding our house on the hill. और ये सब लोग कहाँ रहते थे, तो ये जो है वो पोइट एक्सप्लेन कर रहे हैं कि हम सब लोग जो है वो हील्स पर रहते थे और पहाड़ी पर हमारे कई घर भी थे जिनमें वो किराएदार रहते थे। नेक्स्ट लाइन देखते हैं, one by one the structures were demolished. तो जो घर थे सारे उनको एक एक करके, उनके जो ढांचे थे घरों के, उनको एक एक करके क्या कर दिया गया था, गिरा दिया गया था। डिमोलिश मीन्स नष्ट कर देना, तो उनको नष्ट कर दिया जा रहा था। Only our own house remained and the trees, यानी कि जो सिर्फ हमारा ही एक घर जो था वो रिमेन बच गया था, बचा सिर्फ बाकी रह गया था, और कुछ जो पेड़ थे वो मीन्स जो सारे हाउस थे वो क्या कर दिए गए थे, नष्ट कर दिए गए थे, गिरा दिए गए थे, सिर्फ हमारा ही घर रह गया था जो, और जो Tree थे वो रह गए थे।
Trees are sacred my grandmother used to say. तो फ्रेंड्स जो सैक्रेड का मीन्स होता है उसका मीन वो होता है पवित्र। तो जो पोइट है उनकी जो ग्रैंड मदर है वो हमेशा कहा करती थी कि जो ट्रीज़ होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा पवित्र होते हैं, सैक्रेड होते हैं। अगली लाइन देखते हैं। Felling them is a crime but he massacred them all. और उनको काटना क्या है? अपराध, यानी कि पेड़ों को काटना क्या है? एक क्राइम है, लेकिन ही मैस्कड देम मीन्स यहाँ किस, ये जो ही है वो किसके लिए कहा गया है? तो पोइट जो है उसके, उनके जो फादर हैं उनके लिए ये यूज़ लिया गया है। और उन्होंने क्या करा था, उनकी मैस्कड मीन्स जो हत्या होती है उनको आ, मार दिया था। उन्होंने Tree की क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी और उन सभी पेड़ों को क्या कर दिया था, उनके फादर ने काट कर उनकी हत्या कर दी थी, उनको मार डाला था। और वो पेड़ कौन से थे, तो आगे देखते हैं अपनी नेक्स्ट लाइन में। The Shiogo, the Audumbar, the neem were all cut down. तो जो पेड़ थे वो कौन कौन से थे? सियोगा का जो पेड़ था वो, औडम्बर का जो पेड़ था और जो नीम का Tree था, या उन सभी उन सभी को क्या कर दिया था उन्होंने, काट दिया था। तो पोइट जो थे उन्हें इन पेड़ों से क्या था, बहुत ही ज़्यादा लगाव था, मीन्स वो नेचर से बहुत ही ज़्यादा लव करते थे, उनको बहुत ज़्यादा पेड़ पसंद थे। आगे देखते हैं। But the huge banyan tree stood like a problem. लेकिन जो Banyan tree था जो कि बहुत ही ह्यूज था, बहुत ही बड़ा था, बहुत ही विशाल Tree था बरगद का, वो क्या था, वो खड़ा था लाइक अ प्रॉब्लम की तरह। मीन्स यहाँ पे वो जो प्रॉब्लम्स है वो क्रिएट कर रहा था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बड़ा था। Whose roots lay deeper than all our lives. और जो Banyan tree थी उनकी जो रूट्स थी, उनकी जो जड़ें हैं वो इतनी गहरी थी जितनी कि हमारी लाइफ होती है, मतलब जितनी की हमारी लाइफ होती है, जितनी की हमारी एज भी नहीं थी। मीन्स जो Tree था वो बहुत ही ज़्यादा पुराना था, सदियों पुराना था कि उनके पूरे परिवार की लोगों की भी इतनी एज नहीं हुई होगी जितनी कि उस Banyan tree की थी। आगे देखते हैं friends. My father ordered it to be removed. और जो पोइट है उनके फादर क्या कर रहे थे, उनके फादर ने कहा, पोइट के फादर ने जो है उनसे कहा कि आदेश दे दिया कि इस Banyan tree को भी एलिमिनेट कर दो, मीन्स यहाँ से हटा दो, इसको भी कटवा दो। आगे देखते हैं। The banyan tree was three times as tall as our house. तो पोइट इस Banyan tree के बारे में बता रहे हैं कि ये जो पेड़ है वो तीन गुना ज़्यादा क्या था, बड़ा था हमारे घर से। मीन्स जितना बड़ा हमारा घर था उससे भी तीन गुना ज़्यादा ये क्या था, टॉल था, बड़ा था। Its trunk has its trunk had a circumference of fifty feet. तो फ्रेंड सर्कमफ्रेंस का मीन्स होता है परिधि। तो उसका जो ट्रंक था उस पेड़ का, जो उस पेड़ का तना था वो क्या था, फिफ्टी फीट की परिधि में था, यानी कि उस पेड़ की जो परिधि थी वो फिफ्टी फीट, पचास फीट की थी, बहुत ही ज़्यादा जगह में वो फैला हुआ था। आगे देखते हैं।
Its crazy aerial root fell to the ground. Crazy का मीन्स होता है ड्राइड, मतलब जो रूखी सूखी होती है रूट्स वो। तो Banyan tree की जो रूखी सूखी जड़ें हैं जो कि क्या कर रही थी, हवा में लटक रही थी, तो वो क्या कर रही थी, फैल कर रही थी ग्राउंड पे, मतलब गिर रही थी, म-, मतलब ज़मीन को वो छू रही थी, टच कर रही थी कि इतनी लंबी उसकी जड़ें थी, तो वो कितनी ऊंचाई से आ रही थी ये पढ़ते हैं आगे। From thirty feet or more so first they cut the branches. तो थर्टी फीट की ऊंचाई से या उससे भी ज़्यादा हाइट उसकी हो सकती है उस Banyan tree की जो रूट्स जो गिर रही थी ज़मीन पे, तो थर्टी फीट की ऊंचाई और उससे भी ज़्यादा ऊंचाई से वो आ रही थी। तो उन्होंने सबसे पहले उस Tree की जो है वो ब्रांचेस को काटना शुरू करा, मतलब उस, उन्होंने ब्रांचेस को कटवा दिया सबसे पहले। Sawing them off for seven days and the heap was huge. तो फ्रेंड्स सेविंग का मीन्स होता है मतलब आरा मशीन, मतलब जो आरा होता है, जो मशीन होती है पेड़ काटने की वो। तो सात दिन तक उस पेड़ को आरे से वो काटते रहे और जो हीप था मीन्स जो ढेर था लकड़ियों का वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा था। मीन्स उस पेड़ को काटते काटते वहाँ पे लकड़ियों का इतना बड़ा ढेर लग गया था, मतलब एक ह्यूज Tree का अगर उसकी ब्रांचेस को काटेंगे, उसकी लकड़ियों को काटेंगे तो आप इमेजिन कर ही सकते हो कि कितना बड़ा उसका ढेर लग गया, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा सदियों पुराना था। आगे देखते हैं, Insects and birds began to leave the tree. तो जो इंसेक्ट्स थे, जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े थे और जो बर्ड्स थे जो उस बड़े से पेड़ में रहते थे, तो अब वो क्या कर रहे हैं, जब वो पेड़ को काट रहे थे तो उन बर्ड्स और इंसेक्ट ने भी क्या करा, पेड़ को छोड़ना शुरू कर दिया, तो वो उसको छोड़कर जाने लगे। आगे देखते हैं, and then they came to its massive trunk. और फिर क्या हुआ, तो जब उन्होंने ब्रांचेस को काट दिया तो फिर वो कहाँ पे पहुँचे, मैसिव ट्रंक पे आ गए थे। और वो मैसिव ट्रंक देखते हैं आगे, fifty man with axes chopped and chopped. तो इस ट्रंक को कट करने के लिए पचास मैन आए, पचास आदमी आए और क्या करा, उसे काटने लगे। मतलब पचास आदमी कुल्हाड़ी के साथ उसको काटते रहे, काटते रहे, छोटे छोटे उसके टुकड़े करते रहे। आगे देखते हैं, the great tree revealed its rings of two hundred years. ये जो ग्रेट Tree था, ये जो ह्यूज Tree था, जो क्या कर रहा था, ये जो रिवेल करता था मीन्स प्रकट करता था, उसकी किसकी गोलाई थी, जो Banyan tree था उसकी जो गोलाई थी जो कि कितनी लगभग थी, टू हंड्रेड ईयर्स पुरानी थी। मीन्स ये जो Tree था वो दो सौ साल पुराना था, मतलब दो सौ साल अपनी ये एज जो थी इसकी, उसको प्रकट करना शुरू कर दिया था इसने। मतलब इस, अ, Banyan tree को, इसकी जो गोलाई थी इस पेड़ की, इसकी जो मोटाई थी, उसको देख करके पता लग रहा था कि लगभग ये जो पेड़ है वो दो सौ साल पुराना है, दो सौ साल की इसकी एज पूरी हो चुकी है इसकी रिंग के थ्रू।
इसकी गोलाई के थ्रू। अगली लाइन चल पे चलते हैं। We watched in terror and fascinations this slaughters और हमने देखा, टेरर का मीन्स होता है डरते हुए देखा, तो हमने डरते हुए देखा और फैसिनेशंस मीन्स सम्मोहित होकर उस Tree की हत्या जो की जा रही थी उसे हम क्या कर रहे थे, डर के साथ सम्मोहित होकर देख रहे थे। जब पेड़ को काटा जा रहा था तो क्या हुआ, तो सारे के सारे जो फैमिली मेम्बर्स थे पोइट के वो सब क्या बहुत ही डरे हुए थे, बहुत ही ज़्यादा उन्हें बुरा लग रहा था उस पेड़ के कटने का। As a raw mythology reveal to us its age. तो फ्रेंड्स रो माइथोलॉजी का मीन्स होता है जो कच्ची पुरानी पौराणिक कथाएँ होती है, बहुत ही पुरानी कथाएँ वो। तो पोइट ने अपनी ग्रैंड मदर से भी पहले से सुन रखा था और रो माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग जो रिंग है उनकी बात की जाती है तो उसके अकॉर्डिंग भी हमें क्या था, Banyan tree की एज का पता चल चुका था। Soon afterwards we left Baroda for Bombay. और यहाँ पे हिली एरिया में सब कुछ क्या कर, कर दिया, कटिंग करवाने के बाद में, अपने हाउसेस को डिस्ट्रॉय करने के बाद में पोएट के जो फादर है वो अपनी फैमिली को बड़ौदा से बॉम्बे ले जाते हैं। मीन्स इस घटना के बाद ही जल्द ही वो क्या कर देते हैं, बड़ौदा को छोड़ देते हैं और बॉम्बे चले जाते हैं। आगे देखते हैं, where there are no tree except the one. और जहाँ पे मतलब वेयर मीन्स जहाँ, देयर आर नो ट्रीज, वहाँ पे कोई भी Tree नहीं था सिर्फ एक के सिवाय। मतलब जहाँ पे सिर्फ एक ही पेड़ था, इसके अलावा कोई भी पेड़ नहीं था, ऐसी जगह हम चले गए। और वो Tree कैसा था देखते हैं आगे। Which grows and seethes in one's dreams, जो कि उगता है सिर्फ मेरे ड्रीम्स में। मीन्स जो पोइट है वो कहते हैं कि मैंने बॉम्बे आने के बाद में एक Tree देखा, वो भी अपने सपने में, अपने ड्रीम में, जो कि बहुत ही ज़्यादा सीथेज था, मीन्स उत्तेजित था, एंगर में था, बहुत ही ज़्यादा गुस्से में। Its aerial roots looking for the ground to strike, और जो पेड़ की रूट्स थी वो क्या कर रही थी, ग्राउंड को टच करने की कोशिश करती है। तो जो Banyan tree है वो क्या करता है, वो सपने में भी पोइट का पीछा नहीं छोड़ता है। और पोइट कहते हैं कि हमें क्या नहीं करना चाहिए, मतलब वो इस पूरी जो पोएम है इसके अंदर सिर्फ एक ही बात समझाते हैं कि हमें पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, बल्कि उनकी केयर करनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ को ग्रो करना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी छोटी सी पोएट्री। अगर आपको पसंद आई हो पोएट्री तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और हाँ, जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। हाँ, और अगर आपको पोएट्री पसंद आई हो ना तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कैसी लगी। Okay, bye bye, thank you very much.